अब हम अपने फ़िलासफ़ीज़ ऑफ साइंस को थोड़ा कन्फाइन करके सिर्फ उसकी गुफ्तगू रिसर्च के कॉन्टेक्स्ट में करते हैं। किसी भी रिसर्चर की जो फ़िलासफ़ी ऑफ रिसर्च है ना जी, it refers to underlying beliefs and assumptions about the world, लेकिन हम उसकी इम्प्लीकेशन सिर्फ ये देखेंगे कि वो जब रिसर्च करने लगे तो ये आपके अंडरलाइंग एजम्पशंस जो आपके अंदर मौजूद हैं दुनिया के बारे में, ये आपकी रिसर्च को कैसे इन्फ्लुएंस करती हैं। रिसर्च के अगर आप साइकिल को ज़हन में लाइए तो रिसर्च का साइकिल ये था कि हम एक रिसर्च प्रॉब्लम चूज़ करते हैं, फिर हम उस रिसर्च प्रॉब्लम के हिसाब से लिटरेचर रिव्यू करते हैं, लिटरेचर रिव्यू करके हम उसका जो है वो फिर मेथडोलॉजी वाले कंपोनेंट में आ जाते हैं, जिस पे हम रिसर्च डिज़ाइन है, उसकी सैम्पल है, सैम्पलिंग वगैरह है, टूल्स की डेवलपमेंट है, तो ये मेथडोलॉजी वाला पार्ट उसका Research Methods का हिस्सा आ गया। डाटा कलेक्ट कर लिया, उस डाटे को फिर हमने एनालाइज किया, उससे इंटरप्रेट करके अपने रिजल्ट्स, कंक्लूजन्स वगैरह ड्रॉ किए। तो आप ज़रा देखिए, इन तमाम कंपोनेंट्स को ज़हन में रख लें जो एक रिसर्च प्रोसेस का हिस्सा है, और इसको कनेक्ट करिए कि ये कैसे इन्फ्लुएंस हो सकते हैं आपके दुनिया के बारे में जो सोच रखते हैं आप। वो जो तीन बातें मैंने कही थी कि आपका कॉन्सेप्ट ऑफ रियलिटी क्या है, आपका कॉन्सेप्ट ऑफ एपिस्टेमोलॉजी यानी नॉलेज की जनरेशन या नॉलेज की नेचर के बारे में आप क्या सोचते हैं, नॉलेज किस चीज़ का नाम है, कहाँ से आता है, और आप वैल्यू सिस्टम्स को कैसे देखते हैं। इन तीन चीज़ों के बारे में जो आपके बिलीव्स हैं उनको हम कनेक्ट करते हैं इस रिसर्च के प्रोसेस के साथ कि वहाँ पे आपके जो बिलीव्स हैं वो आपके रिसर्च के प्रोसेस को किस तरह इन्फ्लुएंस करेंगे। ये बात जब हम स्टडी करना चाहते हैं और इसको समझते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारी रिसर्च कैसे इन्फ्लुएंस हो सक होती है हमारी फ़िलासफ़ी से, रिसर्च की फ़िलासफ़ी या फ़िलासफ़ी ऑफ साइंस से कैसे इन्फ्लुएंस होती है। इसकी इम्पॉर्टेंस को देखने के लिए कि ये मेरे डिसीजंस को शेप करने में कैसे अहमियत रखती है, इसका असर रिसर्च डिज़ाइन की सिलेक्शन बल्कि रिसर्च की अप्रोच की सिलेक्शन से होता है। अमूमी तौर पे लोग इसको पांच डिफरेंट क्लासिफिकेशंस में पढ़ते हैं। मसलन लोग अपनी बिलीव्स और एजम्पशंस अबाउट वर्ल्ड के लिहाज से अगर उनको तकसीम किया जाए तो लिटरेचर पढ़ेंगे तो बेशुमार तकसीम में आपको नज़र आती हैं। मुख्तलिफ़ लोगों ने मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ में तकसीम कर रखा है लोगों को, या जिनको आप दूसरे लफ्ज़ों में कह लें कि मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ फ़िलासफ़ीज़ रखते हैं अबाउट रिसर्च। लेकिन उनको अगर मैं पॉपुलर पांच में तकसीम करूं तो उनमें सबसे ज़्यादा जो पुरानी और जिसकी ट्रेडिशन पाई जाती है देर से, वो पॉजिटिविज़म है, दूसरी इंटरप्रेटिविज़म है, तीसरी को क्रिटिकलिज्म कहते हैं या क्रिटिकलिस्ट्स कहते हैं जो लोग इस पर बिलीव करते हैं, चौथी को प्रैग्मेटिज्म कहते हैं, और इसमें पांचवी जो है वो रियलिज्म है। लेकिन जैसे मैंने पहले गुजारिश की कि ये सिर्फ पांच ही क्लासिफिकेशंस नहीं पाई जाती या पांच फ़िलासफ़ीज़ नहीं पाई जाती, ये तादाद में इससे बहुत ज़्यादा हैं। क्यों कि हर फ़िलासफ़र ने उनको अपने हिसाब से तरतीब दिया। लेकिन अगर आप इसको स्पेक्ट्रम के तौर पे देखें कि ये कहाँ से शुरू होता है कहाँ जाता है, तो बुनियादी तौर पे ये पॉजिटिविज़म और इंटरप्रेटिविज़म के स्पेक्ट्रम के ऊपर सारे फॉल करते हैं। उसी की वेरिएशंस हैं, वर्ल्ड व्यू में जूँ जूँ लोगों के तब्दीली आई उनकी क्लासिफिकेशंस उतनी बढ़ती चली गई। लेकिन असल में ये दो बड़े अंडरस्टैंडिंग्स जो थी, पॉजिटिविज़म और इंटरप्रेटिविज़म, इनके दरमियान में ये सारा कुछ फॉल करेगा। ये हम अगले मॉड्यूल्स में ये समझेंगे कि इनका मतलब क्या होता है। जब मैं कहता हूँ कि positivism as a philosophy of science और रिसर्च, तो असल में पॉजिटिविज़म है क्या और इसका कंपैरिजन अगर करूँ तो ये इंटरप्रेटिविज़म से कैसे फ़र्क है, इंटरप्रेटिविज़म क्रिटिकलिज्म से कैसे फ़र्क है। सो दो बातें इनमें से हर एक के बारे में समझने की हैं। पहली बात कि ये ये ख़ुद क्या होता है, और दूसरी बात कि ये पांचों एक दूसरे से डिफरेंट कैसे हैं। इसके बाद जब आप लिटरेचर पढ़ेंगे तो बेशक उसमें और भी बहुत से फ़िलासफ़ीज़ के नाम लिखे हुए आपको मिलें, आपके जहन में एक स्ट्रक्चर बन चुका होगा जो आपको हेल्प करेगा कि इनको समझना कैसे है और डिफ्रेंशिएट कैसे करना है एक दूसरे से।